ईडी के अधिकारी मेरा एनकाउंटर करना चाहते हैं। यही बड़ी आशंका उन्होंने अरविंद केजरीवाल के मामले में भी जताई थी कि जब उनको यहाँ पर ईडी का सामान आया था लेकिन वो पेश नहीं हुए। लेकिन यहाँ आशंका वो जता रहे थे कि जैसे खतरा मेरे ऊपर बना हुआ है वैसे ही एक बड़ा खतरा अरविंद केजरीवाल के ऊपर बना हुआ है। अब यहाँ पर ट्रेन के रास्ते से यहाँ पर उनको लेकर जाए। सुरक्षा की बात जैसे आपने करी कि सुरक्षा में चूक की बात का डर यहाँ पर आम आदमी पार्टी के नेताओं को है, खुद sanjay singh को भी दो सजाएं यहाँ पर काटते हुए नजर आए। पहले तो ईडी की रिमांड जो है आबकारी नीति में है, उसके बाद चंडीगढ़ से फैसला आने के बाद यहाँ लगता है राहत के चांसेस मेरे को यहाँ पर।
नमस्कार, मैं नाजमीन और आप देख रहे हैं SPN9news। शराब घोटाले में पहले से ही फंसे हुए राज्यसभा सांसद sanjay singh के खिलाफ एक और मामला दर्ज नजर आता है। मानहानि के मामले में sanjay singh फंसे हुए हैं और अब अमृतसर जेल पहुंचते हुए नजर आएंगे। अमृतसर कोर्ट ले जाया जाएगा और आपको बता दें कि ये जो मामला देखा जा रहा है लगभग आठ साल पुराना मामला है, जब यहां पर अरविंद केजरीवाल की सरकार बनने के लिए जद्दोजहद की जा रही थी, जब पंजाब में भगवंत मान की सरकार बनने वाली थी, तो उस दौरान ये सारी चीजें देखी गई थी और sanjay singh और आम आदमी पार्टी के संयोजक दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पर मानहानि का केस दर्ज किया गया था। दरअसल ये मामला पंजाब के राजस्व मंत्री बिक्रम सिंह मजीठिया द्वारा दर्ज करवाया गया था और इस मामले में कई बार सुनवाई कोर्ट में होती हुई नजर आई है, लेकिन यहां पर अरविंद केजरीवाल ने इस पूरे मामले को लेकर माफी मांग ली थी, लेकिन sanjay singh ने इस पर माफी नहीं मांगी थी, जिसके बाद अब ये पूरा का पूरा मामला sanjay singh के इर्द गिर्द घूमता हुआ नजर आ रहा है। दरअसल आपको बता दें कि बीस मई की वो घटना है, ये जो मामला, मामला जब सामने आया, यहाँ पर मजीठिया ने इन नेताओं के खिलाफ आपराधिक मानहानि का मामला दर्ज करवाया था और दर्ज करवाते हुए ये कहा था कि आम आदमी पार्टी नशीले पदार्थों के मामले में अपराधीन आरोप लगाकर उनकी और उनके परिवार की छवि बिगाड़ने पर तुली हुई है। यानी कि विक्रम मजीठिया पर आम आदमी पार्टी ने नशीले पदार्थ बेचने के कई गंभीर आरोप लगाए थे। इसके खिलाफ मजीठिया ने मानहानि का केस दर्ज करते हुए आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल के खिलाफ, sanjay singh के खिलाफ, और यहां पर आपको ये बता दें कि एक पत्रकार भी इसमें शामिल थे, उन पर मानहानि का केस दर्ज करवाया गया था। उसके बाद इस पूरे मामले पर सुनवाई हुई, लेकिन sanjay singh को राहत नहीं मिलती हुई नजर आई। दिल्ली राउज एवेन्यू कोर्ट में जब दस नवंबर को सुनवाई हुई तो उस दौरान देखा गया कि दिल्ली राउज एवेन्यू कोर्ट ने चौबीस नवंबर के लिए न्यायिक हिरासत शराब घोटाले में sanjay singh की बढ़ा दी उसके बाद 18 नवंबर की तारीख दी अमृतसर कोर्ट में सुनवाई को लेकर। तो यहाँ पर सवाल कई बनते हैं, क्योंकि अमृतसर जब sanjay singh को ले जाया जाएगा वो ट्रेन के रास्ते से ले जाया जाएगा, और इस मामले में क्या sanjay singh फंसते हुए नजर आएंगे? क्या इस मामले के तहत शराब घोटाले का कोई बड़ा कनेक्शन देखा जा रहा है? क्या ये जो शराब नीति लाई गई थी क्या सिर्फ दिल्ली में लागू करने की बात कही गई थी या और राज्यों में भी इस नीति के जरिए घोटाले देखे गए? तो तमाम सवाल बनते हैं और सवाल का जवाब देने के लिए मेरे सहयोगी दौलत मेरे साथ जुड़ चुके हैं। दौलत, आपका स्वागत है। दौलत, सबसे पहला सवाल यही रहेगा कि sanjay singh की अमृतसर कोर्ट में पेशी होने वाली है, अमृतसर जिला कोर्ट में। अब देखा जा रहा है कि sanjay singh को ट्रेन के रास्ते से ले जाया जाएगा। क्या मजबूरी है कि एक इतने बड़े नेता को, जो राज्यसभा सांसद हैं और आम आदमी पार्टी का एक बड़ा चेहरा है, उन्हें आप यहाँ पर गाड़ी के रास्ते से भी ले जा सकते थे? यहाँ पर सुरक्षा के लिहाजे से देखा जाए तो गाड़ी सबसे अच्छी सुरक्षित मानी जा सकती है, लेकिन sanjay singh को ट्रेन के रास्ते से क्यों ले जाया जा रहा है? क्या उनकी सुरक्षा में चूक हो सकती है, क्योंकि वो एनकाउंटर की आशंका पहले भी जता चुके हैं?
अ, लगातार यहाँ पर हमने देखा कि sanjay singh ईडी, सीबीआई और यहाँ पर मोदी सरकार को लेकर हमेशा उग्र रहे हैं और उन्होंने यहाँ पर उनको हमेशा जवाब दिया है। और जब यहाँ पर हमने देखा कि जब उनकी गिरफ्तारी होती है, उनको रिमांड पर रखा जाता है, तो उन्होंने आरोप भी लगाया कि ईडी के अधिकारी मेरा एनकाउंटर करना चाहते हैं। यही बड़ी आशंका उन्होंने अरविंद केजरीवाल के मामले में भी जताई थी कि जब उनको यहाँ पर ईडी का सामान आया था, लेकिन वो पेश नहीं हुए। लेकिन यहाँ आशंका वो जता रहे थे कि जैसे खतरा मेरे ऊपर बना हुआ है, वैसे ही एक बड़ा खतरा अरविंद केजरीवाल के ऊपर बना हुआ है। अब यहाँ पर ट्रेन के रास्ते से यहाँ पर उनको लेकर जाया जाएगा। देखा जाए तो कहीं ना कहीं यहाँ पर भी कोई सुरक्षा गणमानकों को ध्यान रखते हुए ही यहाँ पर जो उनको ट्रेन से ले जाया जा रहा है, क्योंकि चंडीगढ़ तक यहाँ से गाड़ी से जाना कहीं ना कहीं दूरी भी काफ़ी पड़ेगी और यहाँ पर सुबह की जो डेट होगी या कि हो सकता है कि वहाँ पर जल्दी सुबह की यहाँ पर डेट हो, वजह से ट्रेन से जल्दी जो है पहुँचना होगा यहाँ पर जो अधिकारी जो उनके साथ पहुँचेंगे। और यहाँ पर सुरक्षा की बात जैसे आपने करी कि सुरक्षा में चूक की बात का डर यहाँ पर आम आदमी पार्टी के नेताओं को है, खुद sanjay singh को भी यहाँ है, वो पहले भी कह चुके हैं। तो देखा जाए तो पहले तो वो ईडी के मामले में फंसे हुए थे, उसके बाद आबकारी नीति हो गई, उसके बाद अब एक नया मामला पंजाब में से सामने आता है यहाँ पर। तो देखा जाए तो डबल दोहरी मार यहाँ पर जो है आम आदमी पार्टी और बीजे, माफ़ कीजिएगा, आम आदमी पार्टी और उनके नेता sanjay singh को पड़ती हुई नजर आ रही है। और यहाँ पर बिल्कुल देखना होगा कि सुरक्षा मामलों में कोई भी ऐसी एहतियात ना बरते, क्योंकि पहले ही वो खतरा जता चुके हैं, तो निशाने पर तो ये सभी अधिकारी आ गए होंगे कि अगर कुछ ऐसा होगा भी। वैसे तो देखा जाए तो यहाँ पर सुरक्षित तरह से यहाँ पर उनको लेकर जाएगा, लेकिन अगर कुछ ऐसा होगा भी जैसे वो आशंका जता रहे हैं, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं अधिकारी के ऊपर पहले ही नज़र पड़ चुकी होगी। और यहाँ पर sanjay singh भी एक तरीके से तैयार होंगे अपने दिमागी तौर पर कि यहाँ पर उन्होंने पहले ही आशंका जता दी है, तो अब उनको खतरा यहाँ पर शायद कम होगा।
यहाँ पर खबर तो ये भी बनती है और सवाल इस खबर के माध्यम से ये भी बनता है कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से और तमाम अदालतों की तरफ से ये कहा गया है कि आप किसी को अनिश्चित काल के लिए जेल में नहीं रख सकते हैं। सबूत हैं तो यहाँ पर फैसला होगा, वरना अनिश्चित काल के लिए कोई भी नेता जेल में मानहानि के केस के मामले में तो नहीं रह सकता है। राहुल गांधी का मामला आपने देखा होगा कि जब मोदी सरनेम के तहत मानहानि का केस दर्ज किया गया था, संसद सदस्यता रद्द कर दी जाती है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट फैसला सुनाता है कि ये इतना बड़ा मामला नहीं है जिस पर दो साल की सजा सुनाई जा सके। तो अमृतसर में ये मामला sanjay singh को लेकर काफ़ी लंबे समय से चल रहा है, कई सालों से चल रहा है, लेकिन sanjay singh को राहत नहीं मिल रही है। आपको क्या लगता है कि इस बार अमृतसर कोर्ट की तरफ से sanjay singh को राहत मिलती हुई नजर आएगी?
हाँ, बिल्कुल, यहाँ पर राहत की बात जहाँ पे आपने करी तो राहत यहाँ पर उनको मिलनी चाहिए, क्योंकि पहले से ही ईडी का शिकंजा उनके ऊपर है। यहाँ पर शराब घोटाले में वो हैं और यहाँ पर अगर चंडीगढ़ कोर्ट से भी उनको बड़ा झटका लग जाता है तो कहीं ना कहीं उनका बच पाना अब यहाँ पर मुश्किल होगा। और लगातार यहाँ पर उनके ऊपर अब जो ईडी और इन सब चीज़ें का चक्रव्यूह है कहीं ना कहीं घिरता हुआ नजर आ रहा है। और चंडीगढ़ कोर्ट से अगर राहत नहीं मिलती है तो दोहरी मार यहाँ पर पड़ेगी। जैसे मैंने पहले भी कहा था कि वो पहले से ही मामले में है, अब इस मामले में भी अगर उनको यहाँ पर राहत नहीं मिलती है तो शायद उनका दिल्ली ही आना यहाँ पर जो है मुश्किल हो जाए, या फिर देखा जाए कि वो दो सजाएं यहाँ पर काटते हुए नजर आए। पहले तो ईडी की रिमांड जो है आबकारी नीति में है, उसके बाद चंडीगढ़ से फैसला आने के बाद यहाँ लगता है राहत के चांसेस मेरे को यहाँ पर ज़्यादा लगते हैं। लेकिन अगर राहत नहीं मिली तो यहाँ पर आम आदमी पार्टी को सोचना होगा कि आगे कैसी रणनीति बनानी है, क्योंकि यूपी में उनको प्रभारी बनाया गया है। यूपी की राजनीति में अब कदम यहाँ आम आदमी पार्टी रखने के लिए जा रही है और सीधी जो टक्कर है बीजेपी को दे रही है, वहाँ सपा भी मौजूद है, लेकिन इंडिया अलायंस के तहत कहीं ना कहीं वहाँ से बात बन सकती है। लेकिन यहाँ पर 2024 की तैयारी में महत्वपूर्ण है sanjay singh की जिम्मेदारी और sanjay singh का जेल से बाहर होना।
यहाँ पर आपको बता दें कि sanjay singh ने तिहाड़ जेल से एक 12 पन्नों की चिट्ठी भी लिखी। इस चिट्ठी में कई चीज़ों का जिक्र करते हुए वो नजर आए। यहाँ पर महापुरुषों का जिक्र करते हुए एक लड़ाई की बात करते हुए दिखाई दिए कि आम आदमी पार्टी भी यहाँ पर स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ती हुई नजर आ रही है। वो लड़ाई जो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ है, केंद्र सरकार के कब्जे के खिलाफ है। यहाँ पर उन्होंने गौतम अडानी को भी घेरा और यहाँ पर उन्होंने केंद्र सरकार पर कई बड़े आरोप लगाए कि अभी तक महाराष्ट्र में कई ऐसे घोटाले देखे गए हैं, उसकी जांच नहीं होती है। यहाँ पर मध्य प्रदेश में कई घोटाले देखे गए, उनकी जांच नहीं होती है। मान लीजिए कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार जहां-जहां पर है वहां पर घोटाले नजर आए, लेकिन जांच नहीं हुई। लेकिन विपक्षी पार्टियों का दावा करें तो छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल, राजस्थान, दिल्ली तक ये सरकारी एजेंसियां पहुंच जाती हैं। तो दौलत, जिस तरीके से इन सरकारी एजेंसियों पर भी <clears throat> सवाल खड़े किए जा रहे हैं, ईडी सीबीआई को बार-बार घेरा जा रहा है, आखिरकार ये सिर्फ विपक्षी पार्टियों पर ही क्यों कार्यवाही कर रही हैं? कहा जाता है कि ये स्वतंत्र हैं, यहाँ पर वो निष्पक्ष रूप से जांच कर सकती हैं, लेकिन अभी तक देखा गया है कि दिल्ली में एक-एक नेताओं पर शिकंजा कसा गया है। अगला नंबर अरविंद केजरीवाल का बताया जा रहा है। तो अब क्या इन सरकारी एजेंसियों के खिलाफ अदालतों को कोई बड़ा कदम उठाने की जरूरत नहीं है?
यहाँ पर देखा जाए तो लगातार बीजेपी के ऊपर आरोप लगते रहते हैं कि वो इसका फ़ायदा उठा रही है, लेकिन अभी तक कोई पुष्टि यहाँ पर जो है अभी नहीं हुई है। लगातार विपक्ष ये मुद्दा उठाती रही है। प्रशांत किशोर का भी यहाँ पर कहना है कि सभी सरकारें आती हैं वो इसका फ़ायदा उठाती हैं, लेकिन इस समय हम देख रहे हैं कि चुनावों को प्रभावित करने के लिए इसका फ़ायदा जो है ज़्यादा उठाया जा रहा है। आप देखेंगे कि जहाँ जहाँ चुनाव होंगे वहाँ वहाँ ईडी पहुँच जाएगी। यही कथन लगातार जो है विपक्षी दल भी कहते हुए नजर आ रहे हैं कि चुनावों के वक्त ईडी एक्टिव हो जाती है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भ्रष्टाचारों की बात करने लग जाते हैं, बाकी पाँच साल शांति रहती है और यहाँ पर कोई राजनीतिक माहौल गर्म नहीं होता। लेकिन चुनाव होते ही ईडी एक्शन में आ जाती है। अशोक गहलोत कहते हैं कि देश में कुत्तों से ज़्यादा जो है ईडी यहाँ पर घूम रही है, यानी ईडी और केंद्र सरकार यहाँ पर पूरे निशाने पर है विपक्ष के, और विपक्ष इन मुद्दों पर उनको घेरते हुए यहाँ पर नजर भी आ रहा है। और चुनाव आप देख ही रहे होंगे कि कहीं ना कहीं यहाँ पर इससे प्रभावित हो रहे हैं। कई नेता तो यहाँ पर चुनाव में आने से डर रहे हैं कि अगर हम चुनाव में आ गए तो कहीं ईडी सीबीआई हमारे ऊपर हमला ना कर दे, कहीं हमारा कोई पुराना मामला या फिर हमारे ऊपर कोई झूठा मामला। यहाँ पे कहा जाता है कि झूठे मामलों में फंसाया जा रहा है, खासकर आम आदमी पार्टी के लोग ये आरोप लगाते हैं। तो बिल्कुल यहाँ पर राजनीतिक तौर पर लोगों के ऊपर दबाव भी है कि चुनाव में उतरे कि नहीं उतरे, और कहीं ना कहीं पार्टियों के बीच इसका डर भी है।
जी बिल्कुल, यहाँ पर <clears throat> आम आदमी पार्टी अपनी छवि को साफ सुथरा बताती है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी आम आदमी पार्टी को भ्रष्ट पार्टी बताती है। लेकिन अब sanjay singh पर जो ये पुराना मामला फिर से उठता हुआ नजर आ रहा है मानहानि का, क्या लगता है आपको कि क्या अमृतसर कोर्ट की तरफ से sanjay singh को राहत मिल सकती है या फिर अमृतसर कोर्ट की तरफ से झटका यहाँ पर sanjay singh को लगेगा और शराब घोटाले में और भी ज़्यादा sanjay singh फंसते हुए नजर आएंगे? और अगला नंबर मनीष सिसोदिया के बाद क्या तिहाड़ जेल में लंबे समय के लिए sanjay singh का लगने वाला है? क्या लगता है आपको इस पूरे मामले को लेकर? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।